हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है और मैं बना रही हूँ आज Loki का hallwa या फिर barfi. अब जो भी चाहे इसे दोनों चीज़ें से बना सकते हैं। तो दिखाती हूँ कैसे बनाते हैं। तो मैंने आधा किलो Loki लिया है और Loki का छिलका मैंने अच्छे से उतार लिया और अब इसको मैंने धो लिया और धोने के बाद अब इसको मैं कद्दूकस कर लूँगी। तो Loki को मैंने कद्दूकस कर लिया है। Loki हमारी बिल्कुल कच्ची थी, इसके अंदर थोड़े से बीज थे जो कच्चे ही थे, लेकिन वो भी जैसे कद्दूकस करते हैं तो साइड में ही निकल जाते हैं और उनको मैंने साइड से निकाल लिया था। और अभी मैंने कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में मैंने एक चम्मच घी डाला है और घी डालने के बाद इसमें मैंने जो कद्दूकस की हुई Loki थी वो डाल दिया। और अभी इसको मैं धीरे धीरे से अच्छे से पकाऊंगी। कम से कम इसको 20-25 मिनट बिल्कुल धीमी आंच में पकाऊंगी, क्योंकि जब पक जाती है तो Loki हमारी, जब हम इसको दूध के अंदर डालेंगे तो इसमें बिल्कुल ही नहीं पता लगता ये mava है या Loki की barfi है। तो इसको मैंने बीच-बीच में हिला लिया और अच्छे से पकाना है, बिल्कुल अच्छे से, यानी कि जब तक ये अच्छे से मैश होने लग जाए पक के, तब तक हम इसको पकाना है। और अभी इसको मैंने अच्छे से पका लिया। पका के अब इसको मैं साइड में रख लूँगी। और मैंने लिया है एक किलो दूध अमूल का फुल क्रीम का। अगर आपके पास ताज़ा दूध है तो वो तो और भी अच्छा है, उससे तो mava और भी अच्छा निकलता है, लेकिन मेरे पास यही था। तो अभी इसको मैंने एक पतीले में डाल दिया और अब इसको मैं अच्छे से उबाल लूँगी। उबाल इसमें आ चुका है। और जब हमारा दूध आधा रह जाए ना, तब इसके अंदर मैंने मिल्क पाउडर ऐड किया है। अगर आपके पास प्योर दूध है तो मिल्क पाउडर ऐड करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अभी इसके अंदर मैं डाल दूँगी जो हमने Loki पका के रखी हुई थी, उसको मैं इसके अंदर मिक्स कर दूँगी और इसको भी मैं अच्छे से पका लूँगी। और ये देखिए मैंने इसको अच्छे से पका लिया। दूध हमारा कम हो रहा है, धीरे धीरे mava बनता जा रहा है। Loki मैंने इसलिए पहले डाल दिया क्योंकि ये अच्छे से और भी दूध के अंदर और भी अच्छे से पक जाएगी और उसको पता नहीं लगेगा mava और की barfi, mava की barfi है या Loki की barfi है। और इसके अंदर मैंने चीनी ऐड कर लिया है। चीनी मैंने एक कटोरी लिया है, यानी कि एक पाव लिया है। आप चाहे तो अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और हमारा Loki अच्छे से पक के जो दूध था वो अच्छे से पक चुका है। उसके बाद मैंने इसमें ड्राई फ्रूट डाल दिया जो मैंने पीस के रखा हुआ था। और अब ये देखिए मैंने इसको अच्छे से पका लिया, लेकिन इसको हमें हिलाते रहना है, इसको छोड़ना नहीं है, नहीं तो हमारा जो मावा है वो नीचे लग जाएगा। और ये देखिए छींटे बाहर निकल रहे थे तो इसके लिए मैंने दो चम्मच घी डाला है। घी डालने से क्या एक तो हमारा मावा जो है वो नीचे नहीं लगेगा, दूसरा छींट भी कम, दूसरा छींट भी कम लगेगी। और इसको मैंने अच्छे से पका लिया है और अभी अगर हम चाहें तो इसी स्टेज स्टेज में इसको निकाल सकते हैं, अगर हम hallwa बनाएँगे। और लेकिन मैंने इसकी barfi बनानी है तो इसको मैं थोड़ा सा और गाढ़ा करूँगी। तो ये देखिए मैंने इसको और गाढ़ा कर लिया है और अभी इसको मैं एक थाली में निकाल लूँगी। ये देखिए मैंने इसको बिल्कुल अच्छे से पका लिया और अभी इसको मैंने थाली में निकाल लिया है। अब थाली को मैं फ्रिज के अंदर रख दूँगी आधा घंटा के लिए। आधा घंटे के बाद ये हमारा ठंडा हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने आधा घंटे बाद इसको बाहर निकाल लिया। अब इसको मैं दबाकर एक सार कर लूँगी और उसके बाद फिर हमें आधा एक घंटे के लिए फिर से हमें इसको फ्रिज में रखना है। उसके बाद फिर इसकी हम barfi काटेंगे। बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि barfi की शेप का आ जाए। और ये देखिए एक घंटा हो चुका, अभी अब हम इसकी barfi काट लेंगे। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी barfi बनती है। ये hallwa आप जो बनाना चाहिए दोनों चीज़ बनती है, बहुत ही अच्छी बन के तैयार होती है। आपको पता नहीं लगेगा ये Loki का hallwa है या प्योर mava है। तो आप अगर अच्छी लगे तो ज़रूर ट्राई करें। इसको मैंने डेकोरेट कर लिया है। तो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें।